बस। मोहतरम पेज नंबर चैप्टर तेईस निकाल लें। Page number five fifty nine question number बीस होमवर्क में दिया था। ये कुछ हाईलाइट नहीं हुआ, नहीं किया हुआ सॉल्व किया है अच्छा। क्वेश्चन उन्नीस अब आप लोगों ने उधर से किताब शेयर कर लें। क्वेश्चन उन्नीस अब आप लोगों ने आज होमवर्क में करना है। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस में आए, पॉइंट नंबर थ्री। एफ ए ने डिस्ट्रॉय की हैं, एफ ए ने डिस्ट्रॉय की हैं कुछ चीज़ें, पेज 559 डिस्ट्रॉय की हैं कुछ चीज़ें पैंतालीस हज़ार रुपये वाली। After following the due process, due process follow करके under sales tax rules 2006। Due process ये था कि आपने कमिश्नर से इजाज़त लेनी थी और एडिशनल कमिश्नर लेवल के बंदे को बुलाना था चीज़ें डिस्ट्रॉय करने से पहले। इनपुट वाज रिकॉर्डेड इन पिछला महीना, पिछले महीने इसका इनपुट रिकॉर्ड हो गया था। अच्छा, याद रखिएगा जब चीज़ें डिस्ट्रॉय होंगी ना तो जिस महीने डिस्ट्रॉय होंगी उस महीने इनपुट को डेड करना है। अब डेड करने का तरीका क्या हो सकता है? पास्ट में जब कभी खरीदी होंगी तब रिकॉर्ड हुआ होगा, आज उसे क्या कर दें? डेड कर दें। डेड कैसे करें? मोबाइल भी ला दो। डेड कैसे करें? डेड करें वर्किंग वन में माइनस करके, ठीक है। तो लिखें इनपुट डिस्ट्रॉयड गुड्स का डिस्ट्रॉय वाले महीने में उल्टा देंगे। बांटो भाई, उनको बुलाएं, बांटें। इनपुट डिस्ट्रॉयड गुड्स का डिस्ट्रॉय वाले महीने में क्या कर देंगे? वर्किंग वन में माइनस कर देंगे। इस तरह की एक और चीज भी वर्किंग वन में आप माइनस करते थे। जब क्रेडिटर को 180 दिन तक पेमेंट नहीं होती थी तो जिस महीने आपको याद है 180वां दिन पूरा होता था उस दिन हम क्रेडिटर को उल्टा देते थे वर्किंग वन में जाके। तो बस जिस महीने चीज़ें डिस्ट्रॉय खरीदने पे इनपुट रिकॉर्ड हो गया होगा, या आखिरी लाइन ना भी लिखी होती ना इनपुट दिसंबर में रिकॉर्ड हुआ है तो कोई फर्क ना पड़ता, खरीदते हुए इनपुट रिकॉर्ड हुआ होगा, डिस्ट्रॉय करते वक्त इनपुट को क्या कर देना है? रिवर्स कर देना है। अब किसी ऊपर वाली परचेज में से रिवर्स नहीं हो रहा होगा, बस वैसे ही वर्किंग वन में माइनस हो जाएगा क्योंकि इनका इनपुट डेड करना है।
पॉइंट नंबर फोर तो मैंने बताया था फ्री रिप्लेसमेंट टैक्सेबल नहीं है लॉ में। Point number five a debit note एक डेबिट नोट है जो हमने इशू किया है। कौन सा चप्तूर चल रहा है? ट्वेंटी थ्री एक डेबिट नोट है जो हमने इशू किया है। नहीं कस्टमर ने इशू किया है हमारे। A debit note was issued by customer in respect of goods return customer चीज़ें वापस करके गया। ये सेल रिटर्न है परचेज रिटर्न है? लिखें सेल रिटर्न कस्टमर चीज़ें वापस करके गया। तो it is called as sale return भाई अभी ना बांटें, सारी क्लासों में इकट्ठे बांटें। ये तो फिर प्लानिंग आउट हो गई है। अच्छा तो रो, रोक दे बांटना तीनों क्लासों में इकट्ठे बांटना शुरू करें। अच्छा अब मोहतरम मुझे ये बताएँ कि कस्टमर सेल रिटर्न पर डेबिट नोट इशू करता है। ज़रा मैं नज़र मारा हूँ। कस्टमर सेल रिटर्न पर डेबिट नोट इशू करता है? हाँ बिल्कुल। कस्टमर जब चीज़ें वापस कराओ कौन सा नोट इशू करता है? डेबिट नोट पहला वाला जब चीज़ें वापस हो रही हो। अच्छा कस्टमर डेबिट नोट इशू कर देगा कि मैंने चीज़ें वापस कर दी। मेरी सेल क्या हो रही होगी? कम हो रही होगी। तो लिखें, मेरी सेल कम होगी, सिनेरियो वन है। मेरी सेल कम होगी, सिनेरियो वन है। तीनों तीन बंदे नहीं है, फोटोकॉपियर से एक बंदा बुलवा ले। अच्छा तो मेरी सेल कम हो रही होगी, इसलिए कौन सा सिनेरियो है? अब 180 डेज़ की लिमिट लगाएँगे। सेल कम होने से गवर्नमेंट को नुकसान होगा ना, आउटपुट कम होगा। अब 180 डेज़ की लिमिट लगाएँगे। 180 डेज़ आप गिन नहीं सकते तो बस अज्यूम करें 180 डेज़ के अंदर ही है। तो लिख, लिखें 180 डेज़ हम गिन ही नहीं सकते, डेटा नहीं है। फिर क्या करें, एडजस्टमेंट कर दें, इग्नोर कर दें? कर दें एडजस्टमेंट, लेकिन क्या लिखवाया मैंने?
डेज़ की लिमिट वन एटी डेज़ की लिमिट हमें पता है
नहीं नहीं, सबसे आखिरी लाइन जो है 180 डेज़ की लिमिट हम गिन ही नहीं सकते, तो बस एडजस्टमेंट कर दें फिर, बस एडजस्टमेंट कर दें फिर।
दोनों इकट्ठे बांट रहे हो? चलो एक मिनट रोक दो फिर। तीसरी क्लास में कोई नहीं गया अभी, आप चले जाएं। फीमेल हाइब्रिड में हो गया? जी भाई, आप हजरात के पास आ, दो अलग अलग पेजेस पहुंच गए, एक पेज है और एक सात आठ सफ़े हैं। हाथ खड़ा करके बताएं ज़रा। एक पेज और सात आठ सफ़े पहुंच गए हैं हाइब्रिड में, ज़रा हाथ खड़ा कर दें। नहीं, कोई नहीं हाथ खड़ा करा यार, नहीं पहुंचे। एक पेज और सात आठ सफ़े पहुंच गए, मैं आखिरी दफ़ा कह रहा हूँ हाथ खड़ा कर दें। जिसके पास ना पहुंचे हो एक पेज और सात आठ सफ़े, वो खड़ा हो जाए। ओहो, ये तो काफ़ी सारे लोग हैं भाई। बॉयज़ हाइब्रिड में जाओ भाई, पॉज करके जल्दी से। हाँ, सात आठ सफ़े जो हैं उस पर हमने कुछ इम्पोर्टेंट सवाल लिखे हैं। सात आठ सफ़े नहीं पहुंचे,
दो हैं।
पाँच छः सफ़े अलग से। अब्दुल्ला, वो पाँच छः सफ़े इधर नहीं पहुंचे अलग से, पॉज कर दें। अच्छा जी, ये एक सफ़ा तो आपको आज बांटा है जी, जिसमें ये लिखा हुआ है आज के हम, हमने नोट्स में क्या करना है। फिर एक सफ़े आपको चार सफ़े बांटे हैं, माजरत चार नहीं छः, छः पेजेस हैं। ये जो छः पेजेस हैं इनमें कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स लिखे हुए हैं। यानी अगर आप इन न्यूमेरिकल्स को, मैं ये तो नहीं कहूँगा अब आप पूरा करें, पता नहीं पूरा कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, तो इन न्यूमेरिकल्स को कम से कम इनमें से कुछ न्यूमेरिकल अपने हाथ से गुजार लें। बाकी ये वाले न्यूमेरिकल्स सारे अगर आप देख जाएंगे तो मैक्सिमम जो कॉन्सेप्ट्स हैं न्यूमेरिकल्स के, हर टाइप का जो न्यूमेरिकल आता है वो कवर हो जाएंगे। तो ये इसलिए है। फिर कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट सिनेरियो बेस्ड सवाल आते हैं, उनकी एक लिस्ट बनी हुई है। और फिर पास पेपर में जो थ्योरी टेस्ट हुई है ज़्यादा, उसके सवाल इकट्ठे कर दिए गए हैं चैप्टर वाइज और सामने उसका नंबर बता दिया गया है। इसमें जो एक्स्ट्रा चीज़ इस दफ़ा की है वो की है चैप्टर नंबर पंद्रह में मैंने, कि चैप्टर नंबर पंद्रह में सारे सवाल तरतीब मैंने लगा दिए हैं सेक्शन एक सौ चौदह से लेके सेक्शन एक सौ छत्तीस तक सारे सवाल तरतीब से लगा दिए हैं। और एक सौ चौदह का वन आई कैप ने कैसे टेस्ट किया, एक सौ चौदह का दो आई कैप ने कैसे टेस्ट किया, एक सौ चौदह का तीन आई कैप ने कैसे टेस्ट किया, एक सौ चौदह का छः आई कैप ने कैसे टेस्ट किया, एक सौ चौदह का छः ए आई कैप ने कैसे टेस्ट किया, एक सौ पंद्रह कैसे टेस्ट किया, एक सौ सोलह का एक कैसे टेस्ट किया। तो ये इस दफ़ा ज़रा ये नई बात हुई है कि चैप्टर पंद्रह में थोड़ा सा एडिशनल मटेरियल है, तो ये मैं पहले नहीं डाला डाला करता था। तो ये सारे तरतीब से लगा दिए गए हैं। तो अब आप इस तरतीब से जब चैप्टर पढ़ रहे होंगे तो साथ साथ ज़रा सवाल आपने देखते रहने हैं ताकि वहाँ से भी आपको पता चल जाए।
ठीक है जी? आपको पता ना आजकल नॉन स्टॉप चल, चल रहा है। कल भी मैं बड़े मुश्किल से एक पैंतालीस पे सोया, हालांकि कुछ काम और भी करने को दिल चाह रहा था। तो ये, हम्म, आ-, आजकल तो पता है अब आपको हालात जो हमारे चल रहे हैं, नॉन स्टॉप ही काम करना पड़ रहा है। आप लोग भी नॉन स्टॉप ही चल रहे हैं ना? कल तो मुझे बाज़ार जाना पड़ गया था, आधा घंटा तो होल उठ रहे थे, अब मैं क्या करूँ, टाइम ज़ाया हो गया आधा घंटा। तो आजकल तो बस मारा मारी पड़ी हुई है। अच्छा, आप जी आ जाएं आप हजरात वापस चैप्टर नंबर बाईस में। मैंने आपको, अ, कौन सा सवाल होमवर्क तेईस में दिया है? अच्छा हाँ, डेबिट नोट की बात चल रही थी मोहतरम। तो डेबिट नोट कस्टमर ने इशू किया तो हमारी सेल कम होगी, तो सेल कम कहाँ करेंगे? वर्किंग थ्री में जाके, वर्किंग थ्री में जाके सेल को कम कर देंगे। ओके, ये कभी ना समझिएगा तैयारी के दिनों में कि आपसे हर न्यूमेरिकल अब हंड्रेड परसेंट होने लग जाएगा। आखिरी दिन भी आपसे न्यूमेरिकल सेवेंटी एटी परसेंट ही होनी है पेपर से एक दिन पहले। इन चीज़ों का कोई हल नहीं है। और आप लोगों को वो जो एडजस्टमेंट्स आनी है दस बीस परसेंट, वो ऐसी आनी है जो आज तक कभी ना आई हो, तो वो बिल्कुल नहीं आनी है, जो किसी को, किसी को भी कभी ना आई हो। बस उसमें जो आपने समझ आ रहा है वो आपने करके आ जाना है। बाकी सेवेंटी परसेंट एडजस्टमेंट्स वही होंगी जो ऑलमोस्ट क्लास में किसी पी टी हम पढ़ते हैं। अच्छा, अब आप हजरात आए चैप्टर नंबर बाईस पर, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू। सेवेंटी टू का हमारा एक पॉइंट रहता है, कौन सा वाला पॉइंट रहता है? टू रहता है। टू पे टिक नहीं लगाया हो ना आपने सेवेंटी टू के टू पे, पेज नंबर फाइव ट्वेंटी सिक्स। अच्छा मोहतरम, एक सवाल है मेरा आपसे। मैं मोहतरम कहता हूँ, आप देखते नहीं हो, इधर देखो। मोहतरम मेरा सवाल है एक आपसे। अच्छा, कल हमारे नॉर्मल तरीके से आएंगे, फिर एक दिन आपको किसी और दिन बुलाया जाएगा, वो मैं कल टाइम अनाउंस कर दूंगा। अच्छा, मेरा सवाल है एक आपसे कि अगर कभी मैं कोई फिक्स्ड एसेट बाय करूं और बाय करके यूज करना शुरू कर दूं, सेल करता हूं या यूज करता हूं, तो उसकी परचेज डेड होती है, क्योंकि वो मशीन नहीं है या इलेक्ट्रॉनिक कैश रजिस्टर नहीं है। और अगर मैं कोई फिक्स्ड एसेट खुद बनाऊं और बना के लोगों को बेचता हूं, तो फिर तो वो मेरा स्टॉक है, फिर तो वो फिक्स्ड एसेट टाइप चीज नहीं है। अगर मैं वो अपने ही बिजनेस में यूज कर लूं बना के, तो इससे क्या नाम दिया था? सेल का नाम दिया था। क्या नाम दिया था? अब फर्ज करें मैंने लेबोरेटरी के अंदर माइक्रोस्कोप यूज करना है, माइक्रोस्कोप मैंने माइक्रोस्कोप बाजार से जाके बना बनाया खरीदा और खरीद के मैंने बिजनेस में यूज करने लग गया। सवाल ने कहा it is not a machine, it is not electric, electronic cash register, so purchase is dead. Purchase goods and used in business as fixed asset. तो मैं, अ, माइक्रोस्कोप परचेज किया और बिजनेस में यूज करना शुरू कर दिया, इसका इनपुट क्या हो जाएगा?
डेड हो जाएगा। और फिर थोड़े अरसे बाद मैंने माइक्रोस्कोप बेचना भी शुरू कर दिया लोगों को बना बना के। एक माइक्रोस्कोप मैंने बना के बेचने की बजाय अपने ही बिजनेस में खुद ही यूज करना शुरू कर दिया। ये मैं, ये माइक्रोस्कोप कौन सा होगा जो जिसके ऊपर लिखा होगा made in by me, made in by me, मैंने मेड इन किया है। ये मैंने ख-, बना बनाया खरीदा है या खुद बनाया है? तो अगर माइक्रोस्कोप खरीदूं और खरीद के फैक्ट्री में रख दूं तो ये मशीन नहीं है, इसकी परचेस। लेकिन अगर माइक्रोस्कोप खुद बनाऊं और बना के बेचूं भी और एक बेचने के बगैर खुद इस्तेमाल कर लूं, वो कहां जाएगा? ओन मैन्युफैक्चर्ड गुड्स, परचेज नहीं किया मैंने, खुद बनाया, and used in business as, इसे मैं कहां डालूंगा? सप्लाई में। ये मेरी क्या बन जाएगी? सेल। तो ये मेरी सेल समझी जाएगी। इसकी परचेज तो रिकॉर्ड होगी होगी जब इसका रॉ मटेरियल खरीदा होगा, वो टेंशन ना लें। इस, इस माइक्रोस्कोप को मैं सेल में डाल दूंगा। नोट करें क्वेश्चन 72 का पॉइंट नंबर 2। कल वाला सवाल कितने लोगों ने घर जाके किया था दोबारा? हाथ खड़ा करके बताएं जरा, कितने लोगों ने वो आज करना है जो क्लास में किया था कल? कितने लोगों ने दोनों दफा हाथ नहीं खड़ा किया? We will beat you. कितने लोग नॉन स्टॉप लगे हुए हैं आजकल? सच्ची सच्ची बताइएगा, सच्ची सच्ची। अच्छा टाइम ना जाया करो। अच्छा दूसरे दूसरे सवाल का जवाब दीजिएगा। कितने लोगों ने कल 10-15 मिनट 20 मिनट ज़ाया किए? 10 15 20 मिनट, आधा घंटा, घंटा ज़ाया किया, ज़ाया किया। सोच नहीं सकता बंदा टाइम ज़ाया करने का। अपने आप को इतना मसरूफ़ कर लें, इतना मसरूफ़ कर लें कि मोबाइल पर आपको नेट लगाने का भी टाइम ना मिले, यानी डेटा या वाईफाई का बटन प्रेस करने का भी टाइम ना मिले। और मैं बता रहा हूँ, मसरूफ़ बंदा अपने आप को कर सकता है इतना, टाइम ही नहीं मिलता फिर। तो छोटी सी ज़िंदगी है, इसको प्रोडक्टिव बना के गुजार दें, आगे फिर मज़े हैं। मैं ये नहीं कह रहा चंद दिन है सितंबर में, मैं आपसे ब्रॉडर बात कर रहा हूँ। छोटी सी ज़िंदगी है, आप हज़रात जो है टाइम को कीमती बना लें ताकि क़यामत के दिन जो है वो सहाबा भी फ़ख्र करें आप पे।
उस दिन तो आवाज़ लगा लगा के लोगों को बुलाया जा रहा होगा, फिर जिसकी आवाज़ नहीं लगेगी वो परेशान हो जाएगा। 72 का 2, <clears throat> नहीं दोबारा तो ज़िंदगी नहीं मिलेगी। 72 का 2, वो तुम वो क्यों दिखाऊं, 15 मिनट से ये लगे हैं। खुद फिक्स्ड एसेट खरीदा और खुद ही इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, इसको परचेज डेड कर दें, लेकिन फिक्स्ड एसेट बना के इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, सप्लाई में डालें। And same is for numericals. Taxable goods of 15 lakh were used for internal testing and evaluation purpose, maybe microscope type कोई चीज। 40% of these goods were purchased. अब इंग्लिश का फिक्रा कैसे बनेगा? 40% were purchased and were used in internal testing. ये परचेज तो डेड हो गई, और दोबारा मिला के पढ़ें, 60% were own manufactured and used in internal testing. अब क्या करें, जो परचेज करके टेस्टिंग के लिए यूज कर रहे हैं उसे डेड कर दें। तो लिखें 15 lakh into 40% input will be inadmissible. 15 lakh into 40% कितना निकला? 15 lakh into 40% for goods locally procured. 15 lakh into 40% for goods locally procured, for goods locally procured, their input will be dead. However, input will be dead लिखे नहीं, नहीं, इसको इनएडमिसिबल करें, डेड का लफ्ज बेहतर नहीं है। Input will be inadmissible and for remaining 60%, and for remaining 60% it will be considered as supply. Okay जी, चलो आगे। अच्छा जी, एक सफ़ा आज मैंने बांटा है आपको, क्योंकि माजरत के साथ हम इधर उधर घूमेंगे आज।
क्वेश्चन बीस कर लिया था आप लोगों ने होमवर्क में आज? बाईस भी कर लिया था? अच्छा। सेवेंटी टू का टू भी हो गया। चलें। अब हम आते हैं जी चैप्टर फोर पे। रेजिडेंट इंडिविजुअल की डेफिनेशन। तो इंशाल्लाह सारी चीज़ें आपको लिखी हुई दे दी हैं, बस आप लोगों ने हल्का फुल्का सा मूव करना है। ये ज़रा आप पेज नंबर मुझे बता दें, चैप्टर फोर में कौन सा है। कोई और चीज़ अगर रहती है तो आप मुझे ज़रा क्लास के बाद आके आज बता दीजिएगा, क्योंकि मेरे वो लैपटॉप आगे पीछे हो गया है, कोई मसला हो गया उसको, तो इसलिए वो लैपटॉप मैं बहरहाल उसको सही करा के मैं खुद भी चेक करूँगा इंशाल्लाह आखिरी क्लास से पहले क्या क्या रहता है, लेकिन आप लोग भी ज़रा मुझे बता दीजिएगा। मेरी नज़र में बस अब ये रह गई थी, ये ऑनलाइन वाले अब्दुल्ला राजपूत को मैसेज कर दें कि ये चीज़ रह गई है। ठीक है शाजिम साहब। अच्छा मोहतरम, हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था बचपन में, पेज नंबर कौन सा निकाल लिया? थर्टी टू। इन नोट्स को आज मैं वेबसाइट पे अपलोड करूंगा तो एक एग्जाम्पल भी डालूंगा, वो एग्जाम्पल अभी मैं आपको दिखाऊंगा इधर। सेक्शन 82 में कॉन्सेप्ट था, अब बंदा stayed in Pakistan for 183 days और more, yes he is resident, वो रेजिडेंट समझा जाएगा। ये सबको पता है, याद है? Stayed in Pakistan for 183 days or more, no. Employee or official of federal government or provincial government posted abroad in tax year, तो फिर आप रेजिडेंट है। बता दें नंबर ऑफ डेज कब हम काउंट नहीं करते थे। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय जीरो डेज भी पाकिस्तान में रहा, जो पोस्टिंग बाहर हुई हुई है इसकी, he will still be considered as, ये याद है आपको? इसके दरमियान में मैं कोशिश करूंगा अपलोड करते हुए यस डाल दूं, yes he is an employee or official of federal government, yes, so he will be considered as done. भाईजान नई बात आ रही है आज, भाईजान नई बात आ रही है आज। एक बंदा है, हमने उससे पूछा आप पाकिस्तान में कितने दिन रुके हो? कहते हैं मैं पाकिस्तान में रुका हूं one fifty day, one hundred days. मैं पाकिस्तान में कितने दिन रुका हूं? Stayed in Pakistan for 183 days. नहीं, सिर्फ मैं हंड्रेड डेज रुका हूं। हमने कहा साइड पे आओ, इधर आओ, तुम चेक कराओ पाकिस्तान का आईडी कार्ड है तुम्हारे पास? हाँ। हमने कहा आराम से बोलो, हाँ। ये सिटीजन? मैंने कहा हाँ मेरे पास पाकिस्तान का आईडी कार्ड है। इधर आओ, इधर आओ।
तुम कहाँ कहाँ रुके हो? इसके अलावा तुम लोग क्यों पूछ रहे हो? और चुप चुप बता, कहाँ कहाँ रुके हो? सौ दिन में जर्मनी में रुका था, सौ दिन में बांग्लादेश में रुका था, पैंसठ दिन में अफगानिस्तान में रुका था, पैंसठ दिन में अफगानिस्तान में रुका था। पाकिस्तान वाले सौ तो याद है ना आपको? तीन सौ पैंसठ पूरे हो गए। अच्छा दोबारा मैं बताऊं भाईजान, भाईजान इधर आओ। भाईजान पाकिस्तान में आप कितने दिन रुके हैं? पाकिस्तान में कितने दिन रुके हैं? सौ दिन। अल्हम्दुलिल्लाह। ये भाई पाकिस्तान में कितने दिन रुके? सौ दिन रुके। अब जब ये साहब अब जब ये साहब पाकिस्तान में सौ दिन रुके तो सौ दिन रुकने की वजह से क्या हुआ? ये स्टे पाकिस्तान में 183 डेज से क्या हो गया? कम हो गया। ये स्टे पाकिस्तान में 183 डेज से इसका कम हो गया। अब ये सौ दिन से कम रुके पाकिस्तान में। भाईजान आईडी कार्ड दिखाएं अपना, जेब में डालो आप। अच्छा इसी में तो भाईजान ने आईडी कार्ड दिखाया अपना, तो इज ही सिटीजन? जी भाईजान, he is citizen of Pakistan. ठीक है जी। अगला सवाल, यस ही सिटीजन। अगला सवाल, जर्मनी में कितने दिन रुके? सौ दिन। बांग्लादेश में कितने दिन रुके? सौ दिन। और अफगानिस्तान में कितने रुके? 65 डेज। इसका मतलब है किसी मुल्क में आप अच्छा खासा नहीं रुक रहे, कभी इधर कभी उधर जा रहे हैं, और किसी और मुल्क ने तो आपको लिफ्ट करानी नहीं, कभी इधर कभी उधर दर बदर धक्के खा रहे हैं। आ जाएं यार, you are present in any other country for more than 182 days. नहीं, मैं किसी और मुल्क में 182 डेज से ज्यादा नहीं रुका। 182 का लफ्ज है इधर। क्या तुम किसी और मुल्क में एक सौ बयासी दिन से ज्यादा रुके हो? कहते हैं एक मुल्क में सौ रुका था, एक मुल्क में सौ रुका था, एक मुल्क में पैंसठ। नहीं, किसी और मुल्क में 182 डेज से ज्यादा नहीं रुका मैं। आ जाओ यार, तुम्हें किसी ने रेजिडेंट नहीं बनाना, आ जाओ, हमें हम रेजिडेंट बना देते हैं तुम्हें। इसको जबरदस्ती हमने क्या बना दिया? हालांकि पाकिस्तान में कितने दिन रुका था, क्योंकि दर बदर की ठोकरें खा रहा है और किसी मुल्क में रुक नहीं रहा, कभी इधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी इधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है। अब ये पाकिस्तान में चाहे पचास दिन भी रुका हो, he will be considered as resident individual. So I repeat it with an example. लेकिन उसके लिए एग्जाम्पल मैंने आपको बताया, मैंने माजरत नोट्स में दे नहीं सका, कल इंशाल्लाह आपको टाइप करके दे दूंगा। मुझे ये बताएं कि पहला सवाल, सवाल आते ही आपने क्या पूछा करना है? 183 डेज। ये एग्जाम्पल है, ये आपको पता है किताब में नहीं दी हुई, ये इंशाल्लाह मैं आपको टाइप करके दे दूंगा कल इंशाल्लाह। आज के नोट्स में भी अपलोड कर दूंगा वेबसाइट पे।
ये पॉइंट तो आप लोगों ने खोला हुआ है ना? ये पॉइंट ना पढ़े। Kamran is a citizen of Pakistan, he stayed in China for 100 days, stayed in Germany for 100 days and stayed in Pakistan for. मेरा ये मशवरा है कि पहले आप लोगों ने, ये एग्जांपल आपके पास नहीं लिखी हुई, मेरा ये मशवरा है कि पहले आप लोगों ने क्या पकड़ना है, ऑनलाइन वालों के लिए डाल दिया मैंने नोट्स में। मेरा मशवरा है पहले आप लोगों ने क्या पकड़ना है, पाकिस्तान का स्टे। पाकिस्तान कितने दिन रुका? 165। Stayed in Pakistan for 183 days? No. अगला सवाल पूछें, आर यू सिटीजन? बताएं। यस। आखिरी सवाल पूछें, क्या तुम किसी और मुल्क में 182 दिन से ज्यादा रुके हो? दे-, देख लेने दें। आ, नहीं, आ, नहीं, किसी और मुल्क में 182 दिन से ज्यादा मैं नहीं रुका। यार तुझे किसी ने घास नहीं डालना, इधर हम तुझे घास डालें, तू क्या हमारी नजर में क्या बन गया? Resident. Done. So let's change this example a little bit. Taimur is a citizen of, ये नहीं देखना आपने, आपने पहले कोई और चीज देखनी है। He stayed in China for, नहीं नहीं नहीं, आ, he stayed in Pakistan for, ये पहले देखें। He stayed in Pakistan for 182 days, यहां से शुरू करें। Stayed in Pakistan for 183 days और मोर? नो, नहीं रुक सका मैं पाकिस्तान 182 दिन या उससे ज्यादा। नो, 183 दिन या उससे ज्यादा, माजरत, पाकिस्तान में नहीं रुक सका। अगला सवाल इससे पूछें, are you a citizen? Are you a citizen? Yes. आखिरी सवाल इससे पूछें, did you stayed in any other country for more than 182 days? More than 182 भी नहीं, did you stayed in any other country for more than 182 days? हाँ, चाइना में चीन चोंग मिंग मुंग के साथ मैं रुका था 183 दिन। पुत्तर यार तुझे शायद चाइना वाले ही रेजिडेंट कह दें, जा यार तू उधर ही जा, तुझे शायद चाइना वाले ही रेजिडेंट कह दें, हमें तो लग रहा है अच्छा खासा तू उधर ही रुक रहा है, पाकिस्तान तो तू बरकत के लिए आता है शायद, तो अब तू ऐसा कर जा, जा यार जा, जो इ-, किसी और मुल्क में रुके ना 182 दिन से ज्यादा, जा जा यार उन्हीं का हो जा तू, चो-, चोट नहीं, निकल इधर से कमरे से। तो present in any other country for more than 182 days, हाँ इसका मतलब है आपको तो दूसरी कंट्री से मोहब्बत है, फिर आप जाएं, आप हमारी नजर में क्या है? डन। तो अब मैं नीचे याद रखूंगा जब नोट्स अपलोड करूं तो यहां लिख दूंगा मैं रेजिडेंट के नीचे कामरान, और यहां लिख दूंगा मैं तैमूर, और ये एग्जांपल भी आपको कल दे देंगे इंशाल्लाह। ओके, जी भाईजान, हमारी बात मुकम्मल हो गई है। पहली मिसाल में देखें, पाकिस्तान का स्टे, पाकिस्तान का स्टे, क्या ये पाकिस्तान रुका एक सौ तिरासी दिन या उससे ज्यादा? नो। पहली मिसाल देखें, ये सिटीजन है, यस वाली साइड पे आऊं, क्या किसी और मुल्क में एक सौ बयासी दिन से ज्यादा रुका? फिर तो तुम किसी मुल्क में रह ही नहीं रहे यार, ना तुम्हें कोई लिफ्ट करा रहा है, आ जाओ हम तुम्हें क्या बना दें। लॉजिक भी तो याद रखना साथ साथ, ताकि लॉजिक भी याद रहे। और अगर अगला सवाल मैं करूं, पाकिस्तान का स्टे, क्या पाकिस्तान में एक सौ तिरासी या उससे ज्यादा रुके? क्या आप सिटीजन हो? हाँ, इधर देखें, क्या आप सिटीजन हो? क्या आप किसी और मुल्क में एक सौ बयासी दिन से ज्यादा रुके? हाँ, चाइना में मैं रुका वन एटी। जा यार, चाइना वालों के हो जो तुम, तुम हमारी नजर में नॉन रेजिडेंट हो। डन। अच्छा, एक बंदा हमें सड़क पे मिला जिसको सारे कह रहे थे काला, तो हमने कहा ये कौन है? उसने कहा यार ये तो हबशी है। हमने कहा यार प्यार से बोलो, ऐसे तो कोई बात नहीं है। बहरहाल चलो भाईजान को ज़रा लेके आओ। जी भाईजान, यार मेरा नाम सिम्पसन है। सिम्पसन है आपका नाम? जी मेरा नाम सिम्पसन है। अच्छा भाईजान ज़रा आप साइड में आए, आपका पाकिस्तान में स्टे? और मैं डेढ़ सौ दिन पाकिस्तान में रुका हूँ। भाईजान ज़रा अपना आईडी कार्ड दिखाएं। नहीं यार पाकिस्तान का आईडी कार्ड मैंने क्यों रखना है, पाकिस्तान का आईडी कार्ड। ना ये बंदा, ना ये बंदा पाकिस्तान में सौ दिन से ऊपर रुका, ना बेचारे के पास पाकिस्तान का आईडी कार्ड है, क्या बना दें इसे? जरा लॉजिक पे बताइएगा, ऐसे पे फिर रट्टा ना मारें। ना ये बंदा पाकिस्तान में एक सौ तिरासी दिन रुका, ना इसके पास पाकिस्तान का आईडी कार्ड है, भाई ऐसे ही फिर रहे हैं, अब क्या कर दें इसको? नॉन रेजिडेंट बना दें। आईडी कार्ड अगर नहीं है फिर तो बारह बार। लेकिन भाईजान अगर वो वन एटी फोर डेज रुक जाता तो आईडी कार्ड नहीं देखना, अगर वो वन एटी फोर डेज रुक जाता तो डायग्राम लगा लेंगे पेपर में, he will be considered as resident. तो वहां भी आईडी कार्ड नहीं देखना, यहां भी आईडी कार्ड नहीं देखना, आईडी कार्ड तो इधर देखना है जब स्टे वन एटी थ्री डेज से कम होगा। डन। अच्छा जी, ये कॉन्सेप्ट अब मेरी तरफ से ओवर हो गया है, इसको पढ़ते हैं। ये मेरी नज़र में इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, ये मैं बाद में करा देता हूँ। इस कॉन्सेप्ट को ज़रा किताब से पढ़ लें। अच्छा मुझे बताएं, हम रेजिडेंट की डेफिनेशन पढ़े हैं या नॉन रेजिडेंट की?
तो मेरे ख्याल से अब जो मैं अंग्रेजी पढ़ने लगा हूं ना, वो अंग्रेजी इसकी पढ़ने लगा हूं, इसकी अंग्रेजी नहीं पढ़ने लगा, क्योंकि लॉ में तो इसकी अंग्रेजी लिखी होगी। तो रेजिडेंट बंदा कौन होता है? रेजिडेंट बंदा वो होता है जो सिटीजन हो और बाहर के मुल्क में एक सौ बयासी से ज्यादा दिन ना रुके। ये अंग्रेजी बनेगी अब। He is a citizen of Pakistan and is not present in any other country for 182 days से ज्यादा। अब किसी मुल्क में रुक ही नहीं रहा तो हम ही इसको क्या बना लें, अपना रेजिडेंट बना लें। Not present in any other country, not present in any other country for more than, इसको अपना रेजिडेंट बना लें आप। अच्छा जी, आखिरी कॉन्सेप्ट है, though it is not so important but let me tell you. वो कॉन्सेप्ट ये है कि कई दफ़ा ना आप हर मुल्क के ना लॉ डिफरेंट है, कई दफ़ा आप किसी मुल्क में ना वैसे ही कुछ दिनों के लिए जाते हैं, सौ डेढ़ सौ दिनों के लिए, वो मुल्क आपको वैसे ही कहने लग जाता है यार ये रेजिडेंट है, पता नहीं दूसरे मुल्कों में क्या क्या रूल हो, एक सौ दिनों वाला बनता है, एक सौ पचास दिनों वाला बनता है, पता नहीं क्या बनता है। हो सकता है कोई मुल्क इतने जालिम हो वो कहीं जैसे ही कदम रखो तुम रेजिडेंट हो, एक सेकंड के लिए भी रुके हो, किसी मुल्क का क्या पता हमें। तो एक अजीब सा सिनेरियो बन सकता है कि एक बंदा पाकिस्तान में रुका सौ दिन, क्या एक सौ तिरासी दिन से ज्यादा रुका? क्या तुम्हारे पास सिटीजनशिप है पाकिस्तान की? वो बंदा कहता है। क्या तुम किसी और कंट्री ने तुम्हें रेजिडेंट बना दिया है? क्या किसी और कंट्री ने तुम्हें रेजिडेंट बना दिया है? किसी और कंट्री ने उस मुल्क में तुम्हें रेजिडेंट बना दिया है? हाँ, किसी और कंट्री ने मुझे रेजिडेंट बना दिया है। जाओ यार, हमारी नजर में तुम क्या हो? लॉजिक पे याद रहेगा, हमारी नजर में तुम क्या हो, क्योंकि तुम किसी और ने रेजिडेंशियल रेजिडेंट बना दिया तो अब हमारी नजर में हम भी तुम्हें रेजिडेंट बनाए तो अजीब सा होगा, चलो छोड़ो यार जाओ, डन। इसमें फिर उस मुल्क के दिन भी काउंट नहीं करने, वन एटी टू डेज वगैरह। हो सकता है उस मुल्क वाले एक दिन पे इसको क्या बना दें, रेजिडेंट। आखिरी मिसाल लॉजिक पे, एक बंदा सौ दिन पाकिस्तान में रुका तो क्या वन एटी थ्री डेज से ज्यादा रुका? उसके पास पाकिस्तान का आईडी कार्ड है? है। किसी मुल्क ने तुम्हें रेजिडेंट बनाया है? नहीं, कोई लिफ्ट नहीं करा रहा, कोई रेजिडेंट नहीं बना रहा। आ जाओ आ जाओ, लेटो, छित्तर लगाओ इसको, ये क्या बन गया? रेजिडेंट। तो ये एक अजीब सा सिनेरियो है, ये भी आ सकता है पेपर में, लेकिन ये पेपर में हमें कैसे पता चलेगा आया है? पेपर में एक लाइन लिखी होगी कि फलां मुल्क वालों ने इसको रेजिडेंट बना दिया या नहीं बनाया, इस तरह की कोई लाइन लिखी होगी पेपर में जहां से हमें अंदाजा होगा, वरना जनरल रूल तो मैं कहूंगा यही वाला आप लगाइएगा, ठीक है। अब he is a citizen of Pakistan and not a resident of any other country, कोई भी इसको लिफ्ट नहीं करा रहा। अब बेचारे को अगर कोई लिफ्ट नहीं करा रहा, not a resident of any other country, कोई लिफ्ट नहीं करा रहा, तो हम इसे क्या बना दें? रेजिडेंट। ओवर। चलें जी, बिस्मिल्लाह पढ़ के आखिरी दफा रिवीजन कर लेते हैं। अगर एक बंदा 200 दिन पाकिस्तान में रुका, सबसे आसान सवाल होगा आई कैप की हिस्ट्री का ये, चुप करके क्या बना दें, ना सिटीजनशिप पूछे ना और कुछ पूछे। दूसरा सवाल मेरा, अगर एक बंदा ऑफिशियल है फेडरल गवर्नमेंट का या प्रोविंशियल गवर्नमेंट का, जिसकी बाहर पोस्टिंग हुई हुई है, नंबर ऑफ डेज ना गिने, क्या बना दें? रेजिडेंट बना दें। अगर एक बंदा पाकिस्तान में 100 दिन रुका, इसके पास आईडी कार्ड भी है और किसी और मुल्क में 182 डेज नहीं रुका, तो कहीं जा ही नहीं रहा, ये आना जाना लगाया हुआ है, हम क्या बना दें इसे? और अगर पाकिस्तान में 100 दिन रुका और आईडी कार्ड इसका है पाकिस्तान वाला, और ये किसी और मुल्क में 182 डेज से ज्यादा रुक के आ गया, किसी और मुल्क में 182 डेज, तो जाओ यार तुम फिर उधर उन्हीं के बन जाओ, हमें छोड़ो, फिर आप क्या बन जाएंगे? नॉन रेजिडेंट। और आखिरी तो ये बड़ा आसान सा था इधर वाला सिनेरियो। तो एक बंदा 100 दिन पाकिस्तान में रुका, हाँ, क्या एक सौ तिरासी ज्यादा रुका? नहीं, तो एक सौ तिरासी ज्यादा नहीं रुका कोई बंदा, पाकिस्तान का आईडी कार्ड भी उसके पास नहीं है, ना एक सौ तिरासी दिन रुका, ना आईडी कार्ड है, अब इसे क्यों तंग करें, छोड़ दें इसको अपने हाल पे, इसे क्या करार दे दें? नॉन रेजिडेंट। और आखिरी कॉन्सेप्ट, पाकिस्तान में 100 दिन रुका, हाँ, यानी एक सौ तिरासी से ज्यादा नहीं रुका, क्या ये सिटीजन है? हाँ। क्या किसी और मुल्क ने तुम्हें नेशनैलिटी नहीं बोलूंगा मैं, आप लोगों ने सुना होगा किसी और मुल्क ने नेशनैलिटी दे दी, नेशनैलिटी नहीं बोल रहा मैं, नेशनैलिटी तो और चीज़ होती है, उसमें दूसरे मुल्क का आईडी कार्ड मिलता है आपको। तो क्या किसी और मुल्क ने तुम्हें रेजिडेंट करार दे दिया उनके लॉ के मुताबिक? हाँ यार, एक मुल्क ने मुझे रेजिडेंट करार दे दिया है, जाओ यार फिर तुम, तुम हमारी नज़र में क्या हो। और अगर कोई मुल्क भी तुम्हें आईडी कार्ड वगैरह नहीं, वो सॉरी आईडी कार्ड नहीं माजरत, कोई मुल्क भी तुम्हें रेजिडेंट नहीं मान रहा किसी भी मुल्क में, फिर तुम हमारे पास आ जाओ और तुम क्या बन जाओगे? रेजिडेंट बन जाओगे। डन। चलें अब इसका कोई कोशिश करूंगा मैं, अगर याद रहा तो मॉक में कोई सवाल इसमें से डाल देते हैं ताकि ये रिवाइज हो जाए। वैसे दो एग्जांपल्स आपको करवा दिए। वो नहीं, अच्छा यार ये एक न्यूमेरिकल करना है पहले। पेज 115 पे। पहले मैं ये कराता हूँ, बाद में बाकी चीज़ें कराता हूँ। पेज 115 पे। दो हज़ार सत्रह को मैंने लिखा है टू ज़ीरो डब्ल्यू सेवन, दो हज़ार अठारह को मैंने लिखा है टू ज़ीरो डब्ल्यू एट, दो हज़ार उन्नीस को मैंने लिखा है टू ज़ीरो डब्ल्यू नाइन। तो मैं आपको शो ये करना चाह रहा हूँ कि मैं वन की जगह डब्ल्यू लिख रहा हूँ। 2020 जब आया ना तो वन टू हो गया, उधर फील करें, ये जब आया तो वन क्या हो गया, टू हो गया, वन क्या हो गया, टू हो गया। तो अब मैं डब्ल्यू को क्या कर दूं, X। I hope it is clear now. तो अब फिर ये टू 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 ही रहा, तो मुझे अब एक्स चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। चलें अब मैं आपका टेस्ट लेता हूं। 2030 टू ज़ीरो वाई ज़ीरो और 2031 वाई वन। अब ये ना पूछिएगा जेड के बाद क्या आएगा। तो इस तरह ज़रा चीज़ें डिनोट की जाती हैं, नोट करें। ये आप साथ वाले जगह पे सफ़े पे छोटी सी जगह खाली है तो लिटा के नोट कर लें, समझ आइए? मैंने ऐसे नोट किया हुआ है, आप लिटा के नोट कर लें। वैसे ऐसे भी नोट कर सकते हैं छोटा छोटा करके। तो 2017 से लिखना ज़रूरी तो नहीं, 2018 से लिखना शुरू कर दें, बस कॉन्सेप्ट ही लेना है। किताब के खुद ही तो नहीं बनाए हुए वॉल्यूम, वॉल्यूम वन, वॉल्यूम टू, और वॉल्यूम वन घर पड़ा हुआ है, बनाए हुए हैं कुछ लोगों ने।
ये जो टाइम ज़ाया हो जाता है ना, इसकी कोई कंपनसेशन नहीं है। ना आपके वालदैन कंपनसेशन दे सकते हैं, ना कोई टीचर कंपनसेशन दे सकता है, कोई दुनिया का इंसान कंपनसेशन नहीं दे सकता टाइम ज़ाया होने की। जो टाइम ज़ाया हो गया वो हो गया। वो जमाल नहीं होता था, कमाल अंकल का बेटा। हमारा आ, सवाल किस साल के? 2022 का। ऑन इकतीस दिसंबर 2021, ऑन इकतीस दिसंबर 2021 Jamal resign from his employment with General Hospital. छः महीने नौकरी की हमारे साल या बारह महीने? छः महीने। दिसंबर में रिटायर हुआ ना यार, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। इन जनवरी 2002 he received following emoluments in final settlement. जनवरी 2002 में इसको ये फायदे हासिल हुए। अगले महीने, अगले महीने मुझे तो लग रहा है कि दिसंबर 21 भी 2022 ही है, क्योंकि जुलाई 21 से कौन सा साल शुरू हो चुका है और जनवरी 22 भी 22 ही है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि दिसंबर 21 भी 22 ही है और जनवरी 22 भी? तो हमारे साल अल्लाह का शुक्र है छह महीने नौकरी की, सातवें महीने में उसको जाते जाते एम्प्लॉयर ने ये पैसे दिए। छह लाख लीव इनकैशमेंट दे दी। लीव इनकैशमेंट मैंने बताया था टैक्सेबल है। ये जो प्रोविडेंट फंड के पैसे हैं ना, ये है अकमुलेटेड बैलेंस जो रिटायरमेंट के टाइम पे मिलता है। क्योंकि प्रोविडेंट फंड रिकॉग्नाइज्ड है इसलिए ये पैसे क्या हो जाएंगे, एग्जाम्प्ट हो जाएंगे। असल में ना प्रोविडेंट फंड में एक होता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, एक होता है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन, एक होता है इंटरेस्ट। वो प्रोविडेंट फंड की बास्केट में हम डालते रहते हैं, डालते रहते हैं, डालते रहते हैं, डालते रहते हैं। लेकिन जब रिटायर हो रहा हो एम्प्लॉय तो बास्केट पे लाल कपड़ा हटा के उससे पैसे दिखाते हैं और कहते हैं बास्केट घर ले जाओ। आपको क्या फील हो रहा है, ये बास्केट घर लेके जा रहे हैं या एम्प्लॉयर एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन कोई फिगर्स अवेलेबल हैं?
In January he received following amounts in final settlement. क्या मतलब है इस बात का? अब ये पैसे कहाँ लेके जा रहे हैं? घर लेके जा रहे हैं। ये पैसे कहाँ लेके जा रहे हैं? तो बता दें, रिकग्नाइज प्रोविडेंट फंड के पैसे जब घर लेके जाता था तो हमने इसको क्या पढ़ा था? एग्जेम्प्ट होंगे। अच्छा, इसको तेरह लाख और सत्रह लाख मिला है जनवरी में एज अ सैलरी, सैलरी के तौर पे बकाया जात relating to two zero W nine, W nine. अगर मैंने एक्स के लिए टू यूज किया है, अगर मैंने एक्स के लिए टू यूज किया है तो उसने रिवर्स मारा है, एक्स से पिछला डिजिट यूज किया है, पिछला डिजिट कौन सा है? डब्ल्यू। तो डब्ल्यू के लिए क्या यूज करूं? एक्सलेंट, वन, दो हजार उन्नीस और दो हजार बीस। तो उसको दो हज़ार उन्नीस का बकाया जात मिला दो हज़ार बाईस में और दो हज़ार बीस का बकाया जात मिला दो हज़ार बाईस में। Doctor Jamal had also received a monthly salary of five lakh from July to December. दिसंबर तक छह महीने उससे तनख्वाह कितनी मिली? चलें जी, जनरल रूल क्या है, सैलरी किस बेस पर टैक्स होती है? जब रिसीव हो। जनरल रूल क्या है, सैलरी किस बेस पर टैक्स होती है? जब रिसीव हो। तो अब मैं सैलरी पर टैक्स लगाने लगा हूं रिसीव बेस के ऊपर। तो let's start. छह महीने इसने नौकरी की, ये पांच लाख मुझे पकड़वाई on receipt basis. Two zero X two, ये हमारा साल चल रहा है। इनकम फ्रॉम सैलरी, जी बताएं, बेसिक सैलरी पांच लाख इंटू छ, तीन हजार। लीव इनकैशमेंट छह सौ। प्रोविडेंट फंड के जो अकमुलेटेड बैलेंस मिला है एरियर, पुराने साल की तनख्वाह मिली है। जनरल रूल है सैलरी टैक्स ऑन two zero W nine के कितने पैसे मिले हैं? तेरह सौ। और टू जीरो, मैं रिसीट अकाउंटिंग फॉलो कर रहा हूं, उन्नीस के पैसे बाईस में मिले और बीस के पैसे छह हजार छह सौ। यही मेरी टैक्सेबल इनकम आ गई। नोट करो, कोई बंदा टैक्स निकलवाए जाके चैप्टर फोर में, टेबल वन लगेगा, टेबल टू लगेगा, हाँ माजरत, क्योंकि सिर्फ सैलरी है। हाँ जी, one double zero five triple zero thirty two point five percent off छः लाख बारह सौ, ये इसका टैक्स आ गया। किस साल का? दो हज़ार बाईस का। इधर आओ एक मिनट, इधर देखें, ये दो हज़ार इक्कीस का, ये दो हज़ार बीस का, ये दो हज़ार उन्नीस का, ये दो हज़ार अठारह का। इनकम भी और टैक्स भी, इनकम भी टैक्स भी। तो ये पिछले सालों का डाटा अवेलेबल है। बाय डिफॉल्ट पिछले सालों में भी रिसीट अकाउंटिंग फॉलो कर रहा होगा। जनरल रूल क्या है? सैलरी पे कब कब टैक्स लगाना है? जब मिले। रिसीट अकाउंटिंग में फॉलो कर रहा हूँ, ये हेडिंग एंड तक के लिए। टू जीरो एक्स वन में सवाल में इनकम कितनी दी हुई है, मैं देख लेता हूँ। टू जीरो एक्स वन में सवाल में इनकम कितनी दी हुई है और टैक्स फोर्टी एट हंड्रेड और tax six thirty. Two zero X zero दो हज़ार बीस में सवाल में इनकम कितनी दी हुई है और टैक्स दो हज़ार उन्नीस में इनकम और टैक्स 2018 में इनकम और टैक्स नोट करें। ये मैंने कौन सी अकाउंटिंग फॉलो की है? कैश अकाउंटिंग सारे सालों में। सर आपको कैसे पता चला पिछले सालों में कैश अकाउंटिंग फॉलो हो रही थी? बाय डिफॉल्ट हमेशा कैश अकाउंटिंग फॉलो होती है। ऊपर हेडिंग दे दें बड़ी सी और उसको डब्बे में ले लें ऑन रिसीट बेस, डब्बे में लेके हाईलाइट कर लें या कुछ भी कर लें। बेहतर है अगर रजिस्टर में आप गुंजाइश है तो अगले सफ़े पे हेडिंग दें ऑन एक्रूअल बेस। अब मैं कौन सी अकाउंटिंग फॉलो करने लगा हूं? एक्रूअल। एक्रूअल में मैं क्या करूंगा, इधर देखिएगा, मैं पकड़ूंगा, जरा मुझे थोड़ा सा मजबूती हासिल है, मैं पकड़ूंगा 1300 को और 1300 को पकड़ के इस 3200 में डाल दूंगा जिस साल की है, to the year in which the service is rendered. और फिर मैं इस 1700 को पकड़ूंगा और इसको पकड़ के इस 3800 में डाल दूंगा। ड्रैग एंड ड्रॉप सही जगहों पर। अब सारे सवालों का सवाल दोबारा सॉल्व करते हैं ऑन एक्रूअल बेसिस। सर पेपर में भी ऐसे ही करना है? नहीं, पेपर के लिए अलग क्लासें होंगी अक्टूबर में। 2002 income from salary, basic salary 3000, leave encashment 600, provident fund 3600। क्यों रोक दिया यहां? क्योंकि उन अमाउंट्स को उधर ही डालेंगे जिस साल से वो रिलेट करती हैं। निकालेंगे टैक्स।
जी।
One lakh
one lakh कहाँ गए हो?
sixty five thousand
टेबल वन में गए हो टू में?
table two
टेबल टू में। One lakh fifty one lakh sixty five thousand
sixty five thousand plus
plus twenty percent off बारह लाख।
twenty percent off
लेकिन जवाब रुपीज इन थाउजेंड में बताइएगा। Four zero five two zero X one income अड़तालीस सौ और टैक्स छः सौ तीस। अब वो टाइम आ गया है कि तेरह सौ और सत्रह सौ यहां नहीं डाला था, तो तेरह सौ और सत्रह सौ में से सत्रह सौ यहां डाल दें तो इसको बढ़ा देगा ये। ये तो इस साल की कोई अपनी तनख्वाहें होंगी ना जो मिली होंगी, और इस साल का कोई बकाया पैसे भी लेने वाले हम रहते थे सत्रह सौ। इस साल में कोई गाड़ी वगैरह बेनिफिट दिए होंगे वो इधर आ गए होंगे, इस साल के बकाया जात कोई रहते होंगे वो इधर मिले हैं। अब मैं क्या करूं, टू जीरो एक्स जीरो मेरी इनकम को रिवाइज करूं। क्वेश्चन के मुताबिक कितनी थी, लेकिन मुझे पुराने पैसे कितने मिले, अगर उसी साल मिल जाते तो कितनी इनकम होती, पचपन सौ। टैक्स निकालें जाके, ये निकालना पड़ेगा टैक्स जी।
चार लाख पाँच हज़ार पाँच हज़ार
चार लाख जमा
ट्वेंटी फाइव परसेंट उन्नीस सौ
ऑफ उन्नीस लाख
आठ सौ
आठ सौ अस्सी। अब अगेन ड्रैग एंड ड्रॉप करें, तेरह सौ को ड्रैग करके इस बत्तीस सौ में ड्रॉप कर दें। Two zero W nine revised income बताएं, बत्तीस सौ जमा तेरह सौ पैंतालीस सौ। टैक्स निकालना पड़ेगा पैंतालीस लाख पर, चार लाख पाँच हजार, ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ नौ लाख।
नौ सौ नौ लाख छः सौ तीस।
आखिरी साल में कोई मसला? Two zero W eight income tax three sixty. Option one में हमने क्या किया था? रिसीट बेसिस, और ऑप्शन टू में accrual basis. If cash accounting follow करूं तो मेरा टैक्स सारे सालों का बारह सौ जमा छः सौ तीस जमा तीन सौ जमा चार सौ पाँच जमा तीन सौ साठ, बारह सौ जमा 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 जमा, ये एक साल का टैक्स है या सारे सालों का? If accrual तो मेरा टैक्स सारे सालों का चार सौ पाँच जमा छः सौ तीस जमा छः सौ तीस
Two nine zero.
Two nine zero five. जी कौन सी अकाउंटिंग? कैश अकाउंटिंग बेहतर है। कैश अकाउंटिंग भाईजान बेहतर कौन सी है?
नहीं सर अक्रूवल अक्रूवल
एक्रूअल में तो ज़्यादा टैक्स बन रहा है हमारा।
हुकूमत को ज़्यादा फ़ायदा।
नहीं, हुकूमत की बात तो नहीं करते, हमारे पास जब दोनों ऑप्शंस हैं तो हम तो कम वाली ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे ना। तो tax under cash accounting is now feasible to be paid. Cash accounting वाला टैक्स पे करना है हमारे लिए फिजिबल है। जब दो ऑप्शंस हो <clears throat> तो फिर कम टैक्स पे कर दें, ज़्यादा बेहतर है।
सवाल की रिक्वायरमेंट की तरफ मैं आने लगा हूं। ये तो टैक्स है, क्या मैं 2895 पे करूं या 2905 पे करूं? मेरे ख्याल से तो इन दोनों में से कोई भी पे नहीं करना, क्योंकि काफ़ी सारा तो पिछले सालों में पे कर चुके हैं। तो अब पे क्या करना है उसके लिए तो ज़रा अटेंटिव हो जाए थोड़ा सा। मैं एक बात करने लगा हूँ आपसे थोड़ी हिम्मत करके। पे क्या करना है, जो पेमेंट है ना कैश अकाउंटिंग में, पेमेंट कितनी बनती है और एक्रूअल में पेमेंट कितनी बनती है, वो ज़रा मैं बताने लगूँ। पेमेंट बकाया, बकाया पेमेंट कैश अकाउंटिंग में, इधर देखें, छोड़ें ज़रा, ये पे हो, ये तो आप पेमेंट नहीं करनी बनती, ये पे हो, ये पे हो, ये पे हो। कैश अकाउंटिंग में अगर मैं बात करूं तो फिर हमारे साल वाला बस पे करना है, बाकी सारे तो पे हो चुके हैं। तो पेमेंट बनती है कितने की? 1200 की। हाँ, सारे सालों का टैक्स 2895 है, लेकिन पे तो अभी सिर्फ 1200 करना है ना। बहुत अटेंटिव हो जाएं। अगर मैं आपसे पूछूं एक्रूअल अकाउंटिंग में मैंने कितनी पेमेंट करनी है, तो वो अब मैं बताता हूं। एक्रूअल अकाउंटिंग में आपने कितनी पेमेंट करनी है। एक्रूअल अकाउंटिंग अगर आप लगाएं ना, तो आपने इस साल का कितना टैक्स पे कर दिया था और हमने भी कितना निकाला है, कुछ करने की जरूरत नहीं, पे अब और कुछ पे करने की जरूरत नहीं। इस साल का कितना टैक्स कैलकुलेट कर लिया था और दे दिया था, नई अकाउंटिंग कह रही है नहीं 630 देना था, कितना देना था 630, कितना दिया, कितना और दे दूं 200। I hope आपको समझ आ गई ये फिगर कैसे निकली। ये तो देना पड़ेगा ना, पिछले साल के बकाया टैक्स देने पड़ेंगे आप, फिर इन the end decide कर लेंगे देना कैश वाले या एक्रूअल वाले। इस साल का कितना पे कर चुका था, लेकिन बनता कितना है, कितना और पे कर दूं, 500, एक तो ये पे कर दूं 580, इस साल का कितना पे करना था, सॉरी पे करना था और पे भी कितना कर चुका हूं। आखिरी साल में अब कंपेयर ना कीजिएगा 1200 और 405 का, क्योंकि आखिरी साल की पेमेंट अभी तक हुई नहीं हुई। तो इस अकाउंटिंग में आखिरी साल की पेमेंट कितनी बनती है? 405। तो 405 मैंने देना है। अब मैंने कौन कौन से टैक्स देने हैं? ये पुराने साल का देना है 2019 का, ये 2020 का देना है, बकाया बकाया 2019 का देना है टैक्स, बकाया 2020 का देना है और सारा 2022 का देना है। ये तो सारा ही देना है अभी। आप बता दें 1210। अगेन कंक्लूजन क्या निकला? कौन सी पेमेंट मैं करूं, 1200 कर दूं या 1210 कर दूं? तो सवाल की रिक्वायरमेंट टैक्स पेएबल कितने हैं, तो टैक्स पेएबल को अंडरलाइन करके लिख लें। सवाल की रिक्वायरमेंट में 1200, टैक्स पेएबल इज 1200। 1210 कर रहा हूं पे या 1200, क्या फर्क है उन दोनों में? इधर टैक्स मैंने लिखी है, इधर पेमेंट लिखी है, समझ आ गया फर्क? ओके, इधर आ जाए। अगली बात, उर्दू में लिखें इस सवाल पे। इस सवाल में पिछले सारे सालों का डाटा दिया हुआ था, इसलिए हमने दोनों मेथड लगा के देखा कौन सा बेहतर है। इस सवाल में किताब पे लिखें बेहतर है, चलें ठीक है जहां भी लिख रहे हैं। इस सवाल में पिछले सारे सालों का डाटा दिया हुआ था, इसलिए हमने दोनों तरीकों से कैलकुलेट करके देखा कि कौन सी ऑप्शन बेहतर है। इसलिए हमने दोनों तरीके से कैलकुलेट करके देखा कौन सी ऑप्शन बेहतर है। अगर पिछले सालों का डेटा ना दिया होता, अगर पिछले सालों का डेटा ना दिया होता तो क्या करते यार फिर? तो जनरल रूल लगाते, रिसीव्ड अकाउंटिंग फॉलो करते, फिर रिसीव्ड वाली पहली वाली, तो जनरल रूल लगाते, रिसीव्ड अकाउंटिंग फॉलो करते।
गोल्डन हैंडशेक के केस में भी किसी का काम
गोल्डन हैंडशेक के केस में तो पिछले सालों का अगर डाटा दिया हो तो वो भी फिर हम दोनों तरीके से करके देखते हैं। एक सवाल में गोल्डन हैंडशेक में भी पिछले सालों का डाटा दिया हुआ था, वो तो हमने दोनों तरीके से कैलकुलेशन की थी। अच्छा, अब आप हजरात ज़रा चैप्टर पंद्रह पे आ जाएं। माजरत भाई आपको इतना घुमा रहे हैं, शायद लिखा भी हुआ है मैंने साथ साथ कहाँ कहाँ जाना है। चैप्टर उन्नीस पे माजरत, चैप्टर उन्नीस पे, जिसमें रिवीजन होगी चैप्टर पंद्रह की।
Page number 462, 463, 464। अच्छा जी, बेस्ट जजमेंट पुराने कितने सालों की हो सकती है? फर्स्ट अमेंडमेंट कितने अरसे में हो सकती है? Subsequent amendment whichever is. Disputed property में कोर्ट का फैसला आने के एक साल बाद, एक आखिरी दिन कॉन्सेप्ट पढ़ा था, दो साल, एक साल और दो महीने, ये एक ही सेक्शन में पढ़ा था 124 में। तो ये असेसमेंट्स के चैप्टर में डेट्स यूज हुई हुई हैं, ये सारा असेसमेंट्स का चैप्टर है जिसमें जो जो डेट्स यूज हुई हैं। आगे पिछला सफ़ा, कमिश्नर आपको नोटिस भेजते हैं कि भाईजान 12 महीने की रिटर्न आपने नहीं बनाई हुई, ये एक नोटिस आता है आपके घर, आपने उसका जवाब देना होता है, लेकिन लॉ मेकर ने लिखा नहीं कितने अरसे में जवाब देना है। अगर आप 12 महीने वाली रिटर्न कहने के बावजूद भी जमा ना कराएँ तो आपको सजा ये मिलती है कि आपकी, आपके घर नोटिस आया कि आपने रिटर्न ही जमा नहीं कराई, 12 महीने से कम वाली नहीं, नॉर्मल वाली रिटर्न ही जमा नहीं कराई। अब आपने 30 दिनों में जमा करवानी है रिटर्न, अब आपने 30 दिनों में रिटर्न जमा करवानी है। ये या पिछले 5 सालों की मांगी जा सकती है या पिछले 10 सालों की, तो या पिछले 5 सालों की मांगी जा सकती है या पिछले 10 सालों की। याद आ रहा है वो पुरानी बातें। और अगर फिर भी जमा ना करवाएँ, बेस्ट जजमेंट सिस्टम। आपको नोटिस आया कि आप वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवाओ, कब तक जमा करवानी है नहीं बताया हुआ, जब वो कहेगा तब तक जमा करवाएँ वेल्थ स्टेटमेंट। आपने जमा नहीं करवाई, आपकी क्या हो जाएगी? Best judgement.
आपको नोटिस आया कि आपने बिजनेस डिसकंटिन्यू कर दिया है, तो बस ठीक है, आप वो जब, जब उसने कहा है तब तक बिजनेस डिसकंटिन्यू करने के बारे में उसको बता दें। आपको नोटिस आया कि आपने रिटर्न तो जमा करवाई है लेकिन नामुकम्मल है, जमा करवाई है लेकिन नामुकम्मल है, तो आप इसको मुकम्मल करें। कमिश्नर 180 दिन में कह सकता है मुकम्मल करें, 180 दिन के अंदर मांग सकता है आपसे, और वो पूरी डायग्राम बना के सिखाया था। कमिश्नर 180 दिन में आपसे कह सकता है कि इसको बन-, लेके आओ, तो 180 दिन के अंदर कमिश्नर कह सकता है, आपने कब लानी है वो नहीं बताया हुआ। और अगर आप नहीं लेके आते तो रिटर्न आपकी इनवैलिड है। अब ना पेपर में सवाल आता है, commissioner has issued a notice. भाई इधर देखो, पेपर में सवाल आता है कमिश्नर हैज इशूड आ, अब वो नोटिस पता ही नहीं चलता कौन सा वाला है। तो कुछ नोटिस आसान है, सिर्फ दो नोटिस ऐसे हैं जिनमें कंफ्यूजन हो सकती है। ये वाला नोटिस भी आसान है, ये वाला नोटिस भी आसान है, और ये वाला नोटिस भी आसान है। इन तीनों की तो मुझे टेंशन नहीं कि पेपर में अगर सवाल आया कि नोटिस भेजा कमिश्नर ने, तो ये नोटिस आप पकड़ लेंगे कौन सा वाला है। एक लेस देन 12 वाला है, एक वेल स्टेटमेंट वाला है, एक डिसकंटिन्यूअस वाला है। दो नोटिस ऐसे हैं जो मिक्स हो सकते हैं। इस नोटिस में वो कह रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट हो गया, ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। इस नोटिस में वो कह रहा है कि आपने रिटर्न ही जमा नहीं करवाई। अब आप पिछले 5 या 10 सालों की रिटर्न ले आओ, और नीचे वाले नोटिस में कह रहे हैं रिटर्न तो जमा करवा दी है बट कंप्लीट नहीं है, तो इसमें फिर आपको सिर्फ डेफिशिएंसीज पूरी करनी पड़ेंगी, जो जो मसला है। तो ये दो नोटिस है जो मिक्स हो सकते हैं। कल हम इंशाल्लाह चैप्टर 15 में वो सवाल करेंगे जिसमें लफ्ज आ रहा होगा नोटिस का। शो कॉज नोटिस नहीं, वो अलग होता है, वो अलग होता है। उसके बाद तो अमेंडमेंट ऑफ असेसमेंट होती है ना। बस अब मिनिमम टैक्स जरा देख लेते हैं क्या होता है। आए बिजनेस के चैप्टर में। माजरत यार इधर उधर आपको घुमा रहा हूँ, नोट्स में लिखा हुआ है सारा। बहरहाल पेज 171, Gilani and company has a Gilani and company is a sole proprietor and dealing in various consumer products in Pakistan. इस साल उसकी टैक्सेबल इनकम है 6.1 मिलियन 2022 की। Under the provision of Khalajika Ordinance, compute the tax payable and income tax to be carried forward if any in each of the following situations. Assume करें गिलानी की सेल है 120 मिलियन सेल्स टैक्स डाल के। वर्किंग मुझे सेल्स चाहिए सेल्स टैक्स डाल के नहीं, सेल्स टैक्स डाले बगैर। 100 मिलियन से अगर ज्यादा हुई इसकी सेल तब इस पे सेक्शन 113 लगेगा, वरना नहीं लगेगा। जिस बंदे की सेल साल की 100 मिलियन से ज्यादा है उसने दो तरह टैक्स कैलकुलेट करना है। एक उसने टैक्स कैलकुलेट करना है सेल का 1.25 लगा के, और एक उसने टैक्स कैलकुलेट करना है नॉर्मल तरीके से। नॉर्मल तरीके से टैक्स निकलेगा इस पर, और एबनॉर्मल तरीके से टैक्स निकलेगा सेल का, लेकिन सेल मुझे गलत दी हुई है सेल्स टैक्स डाल के। मैं सेल्स टैक्स निकालने लगा हूं, सेल, सेल निकालने लगा हूं सेल्स टैक्स के बगैर वाली। अगर 120 500 118 पे पड़ा है तो बताओ 100 कितने? हाँ जी,
One zero two
double one
double one eight six double four six double four.
eight, Is it greater than 100 million? Yes, it is greater than 100 million. Conclusion, section 113 will apply. इस पे सेक्शन 113 लगेगा। ऑप्शन 1, टैक्स ऑन 6.1 मिलियन निकालें, चीटिंग कर लें जाके। टैक्स ऑन 6.1 मिलियन, टेबल 1 चैप्टर 4 में टैक्स ऑन 6.1 मिलियन,
One three six five.
हाँ जी, 1365
One three six five. Triple zero.
triple zero. Option 2, दो तरीके से निकालना है, आपके पास ऑप्शन नहीं होगी इसमें, ये ऑप्शन वो वाली ऑप्शन नहीं है कि दोनों में दो तरीके से निकाल रहा हूं। कैलकुलेशन नंबर 1, कैलकुलेशन नंबर 2 आप इसे कह सकते हैं। सेल का
One point no five.
Tax on sale, sale into one point
One two seven six four eight three.
four eight three. कम से कम हमें बारह लाख तो दे दो। वो कहते हैं मैं पहले ही तेरह लाख लेके आया हूँ, दो, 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 तेरह लाख दे दो, तेरह, जा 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 जा। याद आ रहा है? कम से कम बारह लाख तो दे दो। उसने कहा मैं पहले ही तेरह लाख, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, आप तेरह लाख दें। What is tax payable? तेरह लाख। इधर ऑप्शंस में से छोटी वाली नहीं देखनी, इधर ऑप्शन नहीं है आपके पास। ये कैलकुलेशन के दो तरीके हैं। ऑप्शन की जगह वे वन वे टू कर देता हूं। एक तरीका ये है, दोनों वेज से टैक्स निकाल लें। एक्सक्लूडिंग लिखा है मैंने वर्किंग में। कम से कम इतना तो दे दो। उसमें बारह लाख दे, ओ नहीं नहीं नहीं, मैं पहले ही तेरह लाख लेके आ रहा हूं। Point number two, working excluding sales tax. Sale कितनी है? Divided by multiplied by सौ, nine three double two
Double two zero double
zero zero double three. कहाँ नाइन आने? थ्री नहीं है
point
जी, बताएं।
Nine three double two zero double three nine.
Double two ninety three million less than hundred million. Section एक सौ तेरह will not apply. Section एक सौ तेरह नहीं लगेगा। कितने तरीके से टैक्स निकालूं? नॉर्मल तरीके से या सेल का वन पॉइंट टू फाइव भी लगाऊं? अगर एक बंदे की सेल साल की सौ मिलियन से कम है तो इस पे सेक्शन एक सौ तेरह ना लगे। अब इसका टैक्स सिर्फ किस पे निकालूं? ऑन सिक्स पॉइंट वन, वो कितने?
डन। ये कौन सा पेज है? वन सेवेंटी वन, किताब का वन सेवेंटी वन पेज है, तस्वीर खींच लें। Page one seventy one. Minimum tax किसके लिए निकालना है? जिसकी साल की सेल, वो कितने तरीके से टैक्स निकालेगा? कम से कम सेल का 1.25 दे दे, लेकिन अगर उससे ज्यादा दे रहे तो वही ले लीजिएगा। अब इनको बड़े बड़े न्यूमेरिकल्स में देखते हैं, बड़े बड़े न्यूमेरिकल्स में, बड़े बड़े न्यूमेरिकल्स में इसको कैसे करना है। हाथ आगे रखो, ये जो 15 मिनट आखिरी यूट्यूब पे चढ़ाने हैं, जिस किसी की कहीं क्लास है तो वो जा सकते हैं, ये 15 मिनट आगे यूट्यूब पे चढ़ाने हैं। ओके चलो चलिए दुनिया दी उस नुकरे। मेरे घुटने से ऊपर नजर आ रहे हैं, कई दफ़ा गाड़ी के गोडे बैठ जाते हैं, कई दफ़ा बंदे के गोडे बैठ जाते हैं। अच्छा, क्या हमने चैप्टर 8 में क्वेश्चन 46 कर लिया? 46 था, 47 था? 46। अब मैं चाह रहा हूं कि हम पेज 410 पे क्वेश्चन 39 करें ताकि मिनिमम टैक्स आपको रिवाइज हो। पेज नंबर, पेज नंबर, अच्छा मोहतरम, पेज 409 पे आए।
409 पे एक लाइन पढ़ें। इग्नोर बोंगी मारी है इसने। इस सवाल में सेल दी नहीं हुई तो हमने वैसे भी इग्नोर ही करना था। सेल तो अवेलेबल ही नहीं तो क्या करें? सवाल में सेल दी होनी चाहिए थी ना, फिर ही इग्नोर करें मिनिमम टैक्स। अब सेल सवाल में दी नहीं हुई। चलो अच्छी बात है यार, सेल दी भी होती। सेल दी भी होती तब भी इग्नोर कहते मिनिमम टैक्स ना निकालो यार, छोड़ो पर यार, भूल जाओ, कुछ पड़ा हुआ है। अगर कभी ऐसी लाइन आ जाए पेपर में तो आपने भूल जाने के सेक्शन 113 नाम की कोई चीज है। कितने तरीके से टैक्स निकालना है? एक तरीके से। लेकिन अगर क्वेश्चन 39 आए, इसकी रिक्वायरमेंट में देखें लिखा हुआ इग्नोर मिनिमम टैक्स, लिखा हुआ इग्नोर मिनिमम टैक्स, नहीं लिखा हुआ इग्नोर मिनिमम टैक्स, और सेल भी 100 मिलियन से ज्यादा है, सेल भी 100 मिलियन से ज्यादा है, it is greater than 100 million. अब क्या करूं, मैं नोट दे दूं I have ignored minimum tax? नहीं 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 नहीं, ये नोट नहीं देना। अब मिनिमम टैक्स कंसिडर करना है। और कितने तरीके से टैक्स निकालना है? एक नॉर्मल तरीके से और एक सेल का। भाईजान ये फिगर 118 पे थी कल की क्लास में, उसने सेल्स टैक्स माइनस इसीलिए किया हुआ है कि ये फिगर 118 पे है। तो आप बताएं, अल्लाह का शुक्र है ये जो फिगर मेरी 320 वाली बनी है, क्या ये ऑलरेडी 100 पे आ गई है खुद ही? हाँ, डिस्काउंट भी माइनस होता है सेल्स में से, क्योंकि सेक्शन 113 में ये लिखा हुआ था सेल्स टैक्स और डिस्काउंट के बाद वाली सेल आपने देखनी है। तो अब मुझे बता दें, ये फिगर 118 टाइप है, ये फिगर 18 टाइप है, कैलकुलेटर पे चेक ना करें, ये फिगर 118 टाइप है, ये 18 टाइप है, तो 118 माइनस 18, ये फिगर 100 पे आ गई। तो अल्लाह का शुक्र है मुझे सेल वही चाहिए होती है जिसमें सेल्स टैक्स ना पड़ा हो। तो अगर पड़ा हुआ था 380 में तो हमने ऑलरेडी माइनस कर दिया। अल्लाह का शुक्र है अब ये जो मेरी 320 मिलियन की सेल है, it is my real and genuine sale, it is greater than. अब मैं टैक्स कितने तरीके से निकालूंगा? दो तरीके से। सोल्यूशन में आए, टेस्ट का सोल्यूशन अपलोड कर दिया गया है। हाँ जी, ये कोई सवाल है, इस बंदे की इनकम फ्रॉम बिजनेस कितनी है? टैक्सेबल इनकम, नॉर्मल तरीके से टैक्स। भाईजान मैंने हायर ऑफ लिखा है वो भी ठीक है, लेकिन हायर ऑफ मैंने कहा था ना यूज करें, ये लिख लिया करें।
भाईजान कम से कम सेल, दो तरीके से मैंने निकाला है टैक्स, सभी सवाल करा के आया हूं गिलानी वाला आपको। नॉर्मल तरीके से टैक्स निकाला है वो जीरो निकले। भाईजान कम से कम सेल का चार हजार तो दे दो, लेके कितने आ रहा था, देगा कितने, कम से कम चार हजार तो दे दो, अब देगा चार हजार। मैंने क्यों यहां मिनिमम टैक्स लगाया है, क्योंकि सेल तो से ज्यादा है और इग्नोर का नहीं कहा।
इग्नोर का नहीं कहा।
Done. Practice makes a man. AOP के चैप्टर में आए, मैंने सफे नंबर डाले हुए हैं सारे नोट्स में। टू सिक्सटी टू, चाहे इंडिविजुअल हो चाहे एओपी हो, सेल सौ मिलियन से अगर ज्यादा हो गए तो फंस गया। Page two sixty two, sale is greater than hundred million, sale is greater than hundred million, ignore minimum tax अल्लाह करे लिखा हो, कोई नहीं, ठीक है, नहीं लिखा हुआ इग्नोर मिनिमम टैक्स, क्या करूं, इग्नोर करूं या कंसिडर?
दो तरीके।
दो तरीके से टैक्स निकलेगा। इस सोल्यूशन में मैंने बिल्कुल अच्छी प्रेजेंटेशन नहीं की हुई, इस सोल्यूशन में मैंने कंजूसी मारी है। अभी एक इनकम मेरी आई थी 6.1 मिलियन गिलानी वाले सवाल में, वो टैक्सेबल इनकम थी। इस सवाल में टैक्सेबल इनकम टू वन, गिलानी वाले में कितनी थी 6.1। इस सवाल में सेल, अच्छा कितने तरीके से टैक्स निकालूं? दो तरीके से। एक किस पे निकालूं? टैक्सेबल इनकम पे टैक्स कितना निकला 6690। एक किस पे निकालूं सेल का? वन सेवन डबल, कम से कम 1.7 तो दे दो, वो ऑलरेडी 6.6 लेके आ रहा है, छिक के रखे हैं, 1.7 लें या 6.6 लें, वो आम कैलकुलेशन के मुताबिक ही कितना, बाकी फाइनल टैक्स रिजीम को छोड़ें, कि नॉर्मल चीजें देखनी होती हैं। कम से कम कितना दे दो बताएं ना, 1.7, लेकिन वो ऑलरेडी कितना लेके आ रहा है, इसलिए मैंने न्यूमेरिकल के फेस पे कौन सी फिगर रखी है 6.6, लेकिन ये वाली कैलकुलेशन मुझे यहीं बीच में कर, कर देनी चाहिए थी, कि जिस तरह उधर सवाल, सवाल में मैंने की है, तो यहीं बीच में लाके कैलकुलेशन।
तो वो सिक्स सेवन फाइव जीरो नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं, ये वाला टैक्स नहीं देखना होता, ये तो फाइनल टैक्स भी शामिल है, फाइनल टैक्स के तो पहले ही रेट अलग है, नॉर्मल वाला टैक्स देखना, नॉर्मल वाला टैक्स। डन।
अब जब मैं ये नोट्स अपलोड करूँगा ना, तो मैं नोट्स अपलोड करते हुए जो चीज़ें मैंने आज कराई हैं उनको मैं हाईलाइट कर दूंगा, जो मैं नहीं करा सका उनको मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा। ये मैं एक और चीज़ अभी आपको कराने लगा हूँ, जो चीज़ें आप अनहाईलाइटेड बची हैं वो इंशाल्लाह कल करेंगे। आ, ये वाली तो दो तीन बातें हैं, ये आखिरी में एक दो बातें हैं, ये कल करेंगे। एक बात बस मुझे करवा दें, चैप्टर पंद्रह का क्वेश्चन फोर्टी वन, फिर छुट्टी। चैप्टर पंद्रह का क्वेश्चन फोर्टी वन, होमवर्क में कौन सा सवाल है? I am very unlucky कि मुझे सवाल रिवाइज करवाना पड़ेगा पहले, फिर पॉइंट टू हमारा रहता था वो करूंगा मैं। सवाल रिवाइज कराना पड़ेगा, सारा आपकी क्लास में लिखा हुआ है। रियासत लिमिटेड एक कंपनी है, यकम जुलाई बाईस से इसने सोचा है कि मैं अपना टैक्स ईयर किससे ले जाऊं, नॉर्मल से, और अब मेरा ईयर एंड क्या हुआ करेगा। अगर यकम जुलाई बाईस से मैंने सोचा है कि मेरा ईयर एंड इकतीस दिसंबर होगा, तो फिर इससे पिछला ईयर कब एंड हुआ होगा एक दिन पहले, तीस जून बाईस। तो मैंने कहा था यकम जुलाई इक्कीस से तीस जून बाईस is your normal tax year. लेकिन यकम जुलाई के बाद मैंने कहा जो दिसंबर आएगा अगला ना, फिर मैं वहां ब्रेक लगा दूंगा। अब ये ट्रांजिशनल ईयर बनेगा यकम जुलाई बाईस से इकतीस दिसंबर बाईस, ट्रांजिशनल। और what will be the first tax year for special year? Special year आप कौन सा बनेगा? यकम जनवरी तेईस से इकतीस बारह तेईस। अब एक सवाल मैं आपसे पूछने लगा हूं, किसी बंदे ने रिटर्न कब जमा करानी होती है अगर वो कंपनी है? अगर वो कंपनी है तो उसका ईयर एंड जनवरी से जून में आ रहा है, तो दिसंबर में जनवरी से जून में आ रहा है, कौन सा पेज है? जहाँ ये बात लिखी हुई है, डायग्राम बनी हुई है। 326 में दरमियान में एक डायग्राम बनी हुई है। जनवरी से जून वालों ने कब आने? दिसंबर में। जनवरी से जून वालों ने कब आने? और जुलाई से जुलाई से दिसंबर वालों ने कब आने? सितंबर। मिल गया आपको? क्लियर? इधर आए। मैंने आपको एक छोटी सी कैलकुलेशन करवाई थी। मैंने कहा था अगर जून पे खड़े हैं तो ब्रिज इस्तेमाल ना करें, और अगर जून के अलावा किसी और डेट पे खड़े हैं तो ब्रिज इस्तेमाल करें, लेकिन ब्रिज को इस्तेमाल करके काट दें, फिर ब्रिज किसी काम का नहीं है। जून वालों ने कब आना है? एक्सेलेंट, दिसंबर में। और जुलाई से दिसंबर वालों ने सितंबर में आना है। तो जून वालों को बुला लें इकतीस बारह बाईस को रिटर्न जमा कराने के लिए। टेस्ट का सवाल भी यही था। और दिसंबर वालों को बुला लें सितंबर में, लेकिन तरीका मैंने कहा था, सोचें इसके बाद कौन सा तीस जून आ रहा है, तीस जून, इसके बाद जो सितंबर आ रहा है उसमें बुला लें। और दिसंबर वालों को कब बुलाने? एक्सेलेंट, सितंबर में। इसके बाद कौन सा तीस जून आ रहा है, तो कब बुला लें? ये बातें कितनों को याद आ गई जरा बता दें। चलें, अब ये याद आई या नहीं आई मुझे उससे कंसर्न नहीं है, क्योंकि ये आपने रिवाइज करनी है खुद। मैं जो आज आपसे सवाल पूछने लगा हूं वो ये है कि ये जो मैं रिटर्न फाइल कर रहा हूं ये क्या है मेरा? Well done, well done, well done. यार ये काम क्यों रहा है? एज्यूम्ड असेसमेंट ऑर्डर, ये वाली वीडियोस को भेजो भाई। Assumed assessment order done. An assessment order can be amended within 5 years from the end of the financial year in which the assumed order is issued. सवाल की अगली requirement, identify the last date for amendment of assessment. पहली दफा नॉर्मल वाले की, स्पेशल वाले की, ट्रांजिशनल वाले की नहीं, ट्रांजिशनल वाले की नहीं, सिर्फ किसकी? नॉर्मल वाले की और स्पेशल वाले की। नॉर्मल वाला पहला है और स्पेशल वाला आखिरी है। ये कौन सा ऑर्डर बन गया हुआ है?
Assumed assessment order. अब पांच साल मैंने गिनने शुरू करने हैं। From the end of the in which the assumed order is financial year होता है हुकूमत का साल। फाइनेंशियल ईयर होता है। मैं यहां ब्रिज बनाऊंगा, यहां ब्रिज बनाऊंगा। हुकूमत का साल तीस जून तेईस, इसके बाद कितने साल गिनूं?
पाँच साल, तीस छः अट्ठाईस।
यहां तक क्या हो सकती है? फर्स्ट, सबर नोट नहीं करना, फर्स्ट अमेंडमेंट पांच साल। हुकूमत का साल कौन सा होता है? फाइनेंशियल ईयर एंड का मतलब क्या है? हमेशा तीस जून। फाइनेंशियल ईयर एंड का मतलब क्या है? What is the its financial year end? ये, ये एज्यूम्ड असेसमेंट ऑर्डर किस फाइनेंशियल ईयर में गिर रहा है? तीस जून तेईस में। इससे आगे कितने साल गिने? लेकिन ये करने के बाद ब्रिज को फारिग कर दें, ब्रिज किसी काम का नहीं है। नेक्स्ट, इसके बाद कौन सा तीस जून आ रहा है? ट्रांजिशनल का सवाल ही नहीं है। इसके बाद कौन सा तीस जून आ रहा है? तीस जून पच्चीस, ब्रिज है तीस जून तीस तक क्या हो सकती है? First amendment. What is financial year end? तीस जून। तो जो तीस जून आ रहा है उसके बाद कितने साल गिनने हैं? पांच साल। अब आप मुझे बता दें, ये जो मैंने सारा किया है ये किस पेज पे है? पेज नाउ इट्स, ये कौन सी तारीख है? रिटर्न जमा कराने की। ये कौन सी तारीख है? ये पहली दफा काटने की। अल्लाह हाफिज।